दोस्तों इस वक्त बज रहे हैं सुबह के दस और दोस्तों अभी हम अपने बर्ड्स की ओर जाने वाले हैं। देख सकते हैं अब मौसम बिल्कुल ही साफ़ है और बर्ड केज की ओर अभी हम थोड़ी सी नज़र डालेंगे दोस्तों। तो बर्ड केज के अंदर हमारे बर्ड्स आराम से बैठे हुए हैं, कोई भी ज़्यादा दिक्कत नहीं है, जानवरों की तबीयत बिल्कुल ही ठीक है। एक बर्ड जो है यहाँ बैठा था, अभी उड़ गया है रिंग स्विंग में। आज हम मटकियों की भी अपडेट देंगे आपको, हो सकता है हमारी मटकियों के अंदर और भी बच्चे आए हुए हो। तो दोस्तों चलते हैं और आपको मटकी की भी अपडेट दिखा देंगे हम लोग। पहले मैं आपको थोड़ा सा व्यू दिखाने वाला हूँ, अंदर हो क्या रहा है, हमारे जो कॉलोनी है बजीज़ की। और आपको दिखाया था मैंने, हमारा जो क्लियर हो गया है सामने का एरिया था।
हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? ठीक है दोस्तों, चलिए चलते हैं और हम अपने बर्ड्स की जो मटकी है उन्हें चेक कर लेते हैं और उसकी भी आपको अपडेट दे, दे देते हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं।
दोस्तों चलिए चलते हैं, अभी हम अपनी कैमरा हम केज के अंदर डाल रहे हैं। दोस्तों फाइनली मुझे मटकी के अंदर छः अंडे नज़र आ रहे हैं। जल्द ही जल्द दोस्तों ये फूट जाएंगे। ये वाइट और येलो वाले फीमेल के एग्स है और दोस्तों ये एक ग्रीन वाले का एग है, आपको दिख रहा होगा। ग्रीन वाली जो फीमेल है दोस्तों उसी का एग है ये। और ये फीमेल अभी नीचे आई हुई है, आपको भी दिखाता हूँ। उस वो उड़ बिल्कुल भी नहीं पा रही है, पता नहीं उसके साथ क्या हुआ है या पर उसका टूट गया है, उससे उड़ना बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। अभी हम थोड़ा सा दूर हट जाएंगे और वो ऊपर चले जाएंगी। दोस्तों पानी गंदा हो गया है, पानी भी साफ़ कर लेंगे अभी। और दूसरे भी बहुत सारे काम। पहले मैं पानी दोस्तों फेंक देता हूँ बाहर, क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा गंदा हुआ। ये पानी अगर बजीज पिएंगे तो उनकी तबीयत भी ख़राब हो सकती है, तो इसलिए दोस्तों मैंने यहाँ रख दिया। ओ नो, गिर गया दोस्तों पानी यहीं पे। अभी हम पानी फेंक देंगे, नहीं तो यही गिर जाएगा सारा। पानी फेंक दिया है। और दोस्तों ये देखिए अब ये फीमेल अब चढ़ के ऊपर जा रही है। दोस्तों चलिए देखते हैं पीछे वाली जो मटकी थी जिसके अंदर बच्चे आए हुए हैं, बड़ी वाली फीमेल, उसके भी अंडे चेक कर लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों मुझे तीन अंडे नज़र आ रहे हैं और तीन बच्चे भी नज़र आ रहे हैं। मटकी थोड़ी सी गंदी हो रही है दोस्तों, अभी इसे हम कल साफ़ कर लेंगे, आज तो नहीं हो पाएगा। बहुत ज़्यादा गंदा दिख रहा है ये दोस्तों। और बाकी बजीज जो है यहाँ बैठे हुए आप देख सकते हैं। और इसी के साथ साथ मैं फिर से आपको दिखाना चाहूँगा कि बच्चे अभी क्या कर रहे हैं। एक बच्चा जो सबसे पहले अंडा फूटा था वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो गया है और बाकी के तीन बच्चे हैं दोस्तों टोटल। चलिए दोस्तों आपको अपडेट दे दी है मैंने।
दोस्तों अभी हम अपने budgies के लिए दाना डालने वाले हैं। थोड़ा सा दाना ले लेता हूँ मैं। दाना भी ख़त्म होता आ रहा है दोस्तों, दाना भी हमें ख़रीद के लाना होगा मार्केट से। पहले हम इसे दाना डाल देंगे और ये budgies आके दाना खा लेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हमने दाना डाल दिया है और थोड़ा सा डाल देता हूँ। हो गया दोस्तों, हमने दाना डाल दिया है, budgies आएंगे और दाना खा लेंगे।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का ब्लॉग। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना और देखते रहिए razapets.